नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं what is critical velocity. मेरे प्यारे व्यूअर्स, हम लोग Fluid Mechanics को कंटिन्यू कर रहे हैं। इसके पहले हम लोगों ने Poiseuille's equation for the rate of flow of liquid through a narrow tube को देखा है ना, उसका क्या क्या लिमिटेशंस था एक्सप्रेशन का वो देखा, एंड then हम लोगों ने उसके, उसका करेक्शंस भी किया। ओके, तो आपने अगर वो वीडियोस नहीं देखा है तो एक बार देख लीजिए, लिंक, लिंक नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ओके, तो प्यारे व्यूअर्स, Fluid Mechanics में हमें Critical Velocity पढ़ना है, है ना। देखिए Critical Velocity एक्चुअली प्यारे व्यूअर्स, है ना, streamline flow, turbulent flow, laminar flow, okay, जो टाइप्स ऑफ फ्लो है लिक्विड फ्लो, उसके रिगार्डिंग ये एक टर्म है Critical Velocity. होता क्या है प्यारे व्यूअर्स, देखिए एक्चुअली में Critical Velocity एक, एक ऐसा मैक्सिमम लिमिट है, अगर वहाँ तक लिक्विड का फ्लो हो तो उसके फ्लो को हम लोग स्ट्रीमलाइन कहते हैं, लेकिन अगर उससे ज़्यादा हो जाए तो वो टर्बुलेंट हो जाता है। Okay, so this is what critical velocity is. Basically critical velocity actually एक ऐसा वेलोसिटी है, ओके, जहाँ तक लिक्विड का फ्लो स्ट्रीमलाइन होगा, लेकिन अगर उससे ज़्यादा हो गया तो लिक्विड का फ्लो जो है ये टर्बुलेंट हो जाएगा। Okay, this is what critical velocity is. Okay, और एक वेलोसिटी होता है टर्मिनल वेलोसिटी, जो हमें स्टोक्स लॉ के रिगार्डिंग पढ़ना होता है, बट टर्मिनल वेलोसिटी और Critical Velocity में खासा अंतर होता है, है ना। तो this is what critical velocity is. कोई ज़्यादा बड़ा चीज़ है नहीं Critical Velocity. ये क्या है, एक ऐसा वेलोसिटी है, ओके, या आप ऐसा कह सकते हो कि ये एक ऐसा मैक्सिमम वेलोसिटी है अप टू विच, है ना, जहाँ तक जो लिक्विड फ्लो होता है वो स्ट्रीमलाइन होता है, और जैसे ही वेलोसिटी जो है लिक्विड का वो ज़्यादा हो जाता है इस Critical Velocity से, जो फ्लो है लिक्विड का वो टर्बुलेंट हो जाता है। अब देखिए ये जो Critical Velocity है इसका फॉर्मूला कुछ इस प्रकार का होता है, expression V C is equal to, okay, K eta rho R, कुछ इस प्रकार का, जहां पर ये जो वी सी है ये Critical Velocity को डिनोट कर रहा है, के जो है मेरे प्यारे व्यूअर्स ये क्या है, ये डायमेंशनलेस कांस्टेंट है, आप ऐसा भी कह सकते हैं ये एक प्योर नंबर है, है ना, इसको रेनॉल्ड्स नंबर कहते हैं। ओके, ईटा जो है ये कॉफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है लिक्विड का, ओके, रो जो है ये आपका डेंसिटी है लिक्विड का, और आर जो है ये रेडियस है जिसमें लिक्विड फ्लो, है ना, मतलब ट्यूब का रेडियस है जिसमें लिक्विड फ्लो करेगी। ओके, तो ये जो एक्सप्रेशन है प्यारे व्यूअर्स, इसको डिमेंशनल एनालिसिस की मदद से क्या किया जाता है, ड्राइव किया जाता है। तो हम लोग यहाँ देखते हैं कि आखिर इसका डेरिवेशन होता कैसा है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें लिखना होगा लेट वी सी, ओके, जो Critical Velocity है इसको हम लोग कुछ ऐसे ले लेते हैं के ईटा ए रो बी आर सी, कुछ इस प्रकार से। यहाँ पर मेरे प्यारे व्यूअर्स ए बी और सी जो है ये एक्चुअली क्या है, डिमेंशंस है Critical Velocity का in terms of eta, rho और आर। ओके, यहाँ जो ईटा, रो और आर है इनके टर्म्स में डिमेंशंस है ए बी और सी, ओके, Critical Velocity का, ठीक है। अब यहाँ देखो, हमें पता है कि Critical Velocity क्या एक प्रकार का वेलोसिटी है, तो इसका डिमेंशन कैसा होगा, आ, कुछ इस प्रकार का M naught L T inverse है ना, कुछ इस प्रकार का जो है इसका डिमेंशन होगा। अब के क्या है, यहाँ पर जो के है ये क्या है, डिमेंशन लेस कांस्टेंट है, तो इसका कोई डिमेंशन नहीं होगा, है ना। ईटा का डिमेंशन किस प्रकार का होगा, इसका होगा एम एल इनवर्स, ओके, या बिल्कुल टी इनवर्स होगा, ठीक है, ए। अब यहाँ पर रो है, ये क्या है, ये रो जो है ये आपका डेंसिटी है। डेंसिटी क्या होता है, मास बाई वॉल्यूम। सो हम लोग इसको कुछ ऐसे लिख सकते हैं, एम वन एल पे power minus three B and then जो आर है ये लेंथ है, इसको इस पर पावर सी दे देते हैं, ठीक है, एल, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको अगर आप सॉल्व करो इसको थोड़ा, तो आपको क्या मिलेगा देखने को, देखो यहाँ पर M A L minus A T पे पर माइनस वन है ना, तो ये भी माइनस ए हो जाएगा आपका, ओके। एंड इसको भी ले आते हैं सबको साथ में, एम बी एल पे power minus three B and L C हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, समझ पा रहे होंगे। अब आइए देखिए यहाँ पर थोड़ा सा इसको और सबको साथ में अगर ले आए तो हम लोग कंपैरिजन कर पाएंगे। एम, अब देखिए एम वाला टर्म यहाँ पर कितना है, ये दो है तो एम पे power A plus B, L वाला टर्म कितना है, तीन है तो तीनों को साथ में ले आते हैं, माइनस थ्री बी एंड यहाँ पर प्लस में सी आ जाएगा, एंड then T पर जो पावर ए है तो टी तो सिंगल है, चलिए ठीक है। चलिए यहाँ पर जो है अब कंपैरिजन करते हैं ताकि थिंग्स जो है ईजियर हो सके। अब अगर आप कंपैरिजन करो है ना दोनों को, तो आप यहाँ पर क्या देख पाओगे, दोनों तरफ कंपेयर करोगे तो आप देख पाओगे कि m के लिए यहाँ पर a plus B की जगह पर ज़ीरो दिया हुआ है, L के लिए यहाँ पर minus A minus three B plus C इसके जगह पर यहाँ पर वन है, और T के लिए अगर आप देखो तो यहाँ पर, अ, माइनस ए जो है, ओके, इसके जगह पर माइनस वन दिया हुआ है, अर्थात ए का वैल्यू हमें वन मिल जाएगा। अब इस ए का जो वैल्यू वन मिला है इसको यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो बी का वैल्यू क्या मिल जाएगा, माइनस वन। अब ये ए का वैल्यू वन और बी का वैल्यू माइनस वन को इसमें सब्सटीट्यूट करते हैं, ठीक है, माइनस वन ये क्या हो जाएगा, प्लस में थ्री आ जाएगा, ओके, तो यहाँ पर हो जाएगा two, uh, plus C is equal to one, okay, तो सी का वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस वन। अब देखिए हमें क्या मिल रहा है, हमें ए का वैल्यू मिल गया वन, बी का वैल्यू मिल गया माइनस वन और सी का वैल्यू क्या मिल गया, माइनस वन, ओके।
सो मेरे प्यारे व्यूअर्स, इन वैल्यूज़ को कहाँ रखना है, इसमें रखना है, वी सी में, हम है ना। V C is equal to K eta A rho B R पे पावर सी, इसके वैल्यूज़ को यहाँ पर रख दीजिए। V C is equal to K eta पे पावर ए है तो ए का वैल्यू वन, रो है तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा नेगेटिव वन, आर है इसका वैल्यू भी negative one. Okay, so we can write it this. Okay, इस प्रकार से हम लोग इसको लिख सकते हैं rho R. So this is criticalvelocity का ये एक्सप्रेशन है, है ना। हम लोग डिमेंशनल एनालिसिस की मदद से जो इसको डिराइव करते हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर ये जो कांस्टेंट है के, इसको कहते हैं रेनॉल्ड्स नंबर। क्या कहते हैं? Reynolds number. ओके, अब ये रेनॉल्ड्स नंबर क्या होता है थोड़ा इसे जान ले मेरे प्यारे व्यूअर्स। देखिए रेनॉल्ड्स नंबर जो है ये एक्चुअली में एक प्योर नंबर है, एक डायमेंशनलेस कांस्टेंट है। ओके, जिसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, जो लिक्विड फ्लो कर रहा है, है ना, उसका फ्लो का नेचर जानते हैं, है ना। मतलब है कि नेचर जानने से मतलब ये है कि जो लिक्विड फ्लो कर रहा है वो स्ट्रीमलाइन है, ओके, टर्बुलेंट फ्लो है या लामिनर है, ये हम लोग इस रेनॉल्ड्स नंबर की मदद से पता करते हैं। ओके।